इस video में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि आप जो है redmi 9 के मोबाइल फ़ोन में pin lock kaise set कर सकते हैं, यानी कि pin lock kaise लगा सकते हैं। तो ये जानने के लिए आप इस video को शुरू से शुरू से लास्ट तक देखिएगा और चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करिएगा। चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए आपको जाना है redmi 9 mobile phone के सेटिंग में और सेटिंग में जाकर यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो नीचे आने पर आपको यहाँ पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। इसमें आपको यहाँ पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए अगर आपने कोई सा भी लॉक सेट नहीं कर रखा होगा तब तो डायरेक्ट आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा, और अगर आपने पहले से कोई पैटर्न या फिर पासवर्ड लॉक सेट कर रखा होगा तो आपको यहाँ पर अपना लॉक दोस्तों मांगा जा सकता है, तो आपको लॉक डाल देना है। लेकिन अगर आपने कोई सा भी लॉक सेट नहीं कर रखा होगा तब आपको डायरेक्ट इस तरीके का पेज शो करेगा। अब क्योंकि आपको pin lock set करना है तो आप यहाँ पिन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर चार सेकेंड तक होगा काउंटडाउन और उसके बाद आपको यहाँ गो it का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब जो भी आपको अब जो भी आपको pin lock में पिन रखना है वो पिन आप यहाँ पर डाल दीजिए। चलिए मैं यहाँ पर एक पिन डाल देता हूँ। एक बार डाल देने के बाद कंफर्म करने के लिए कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा और उसके बाद कंफर्म करने के लिए दोबारा से आपको वही पिन डाल देना है और डाल देने के बाद आपको यहाँ ओके पर क्लिक कर देना है। और तो, तो उसके बाद आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। मतलब अगर आप फिंगर को टच करके मोबाइल को अनलॉक करना चाहते हैं तो आप यहाँ से फिंगरप्रिंट को ऐड कर सकते हैं। आपको यहाँ ऐड का ऑप्शन मिल जाएगा तो इस पर क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। लेकिन ऐड नहीं करना है तो आप यहाँ कैंसिल पर क्लिक कर दीजिए, आपके फ़ोन में pin lock set हो जाएगा। आप देख सकते हैं pin lock set हो गया। जैसे ही हम यहाँ पर दोस्तों जो है अपना पिन डालेंगे तो मोबाइल अनलॉक हो जाएगा। इस तरीके से आप redmi 9 के मोबाइल में आप जो है pin lock set कर सकते हैं या लगा सकते हैं। video पसंद आया है लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।